Hello friends, welcome to tech and study. ये मेरा एक वीडियो था और लास्ट जो मैंने आपको उसमें बताया था कि एग्ज़ाम जो फर्स्ट है वो कब होना था, इसके ऐसे जाएगा तो वो इतने को होना था, बट इसका ये postponed हो चुका है। सो मैं अब बताता हूँ postponed इसका डेट है जो कब है। सो आइए जो न्यू अभी जो शेड्यूल रिलीज़ हुआ है इसका डेट एग्ज़ाम, तो मैं बताता हूँ उसका। S S G first of all आपको पता होना चाहिए कि जो हर साल S S C J E का एग्ज़ाम postponed तो होना ही है, यानी कि एक महीने या बीस दिन या इतना तो हर साल होता है। बट अब तो उस टाइम तो चलो ठीक है कि एंड टाइम पे postpone करते हैं, पर इस बार तो अभी तो स्टार्ट हुई नहीं, यानी कि एग्ज़ाम डेट जो फिल होता है, फॉर्म फिल होता है, उसका तो अभी स्टार्ट भी नहीं हुई, इससे पहले ही अभी बता दिया कि इतने से फिल होगा। तो काफ़ी जो postponed हुआ है, पहले अपना नौ को था, सितंबर को था, अब तो देखते हैं अब जो एग्ज़ाम इसका फिल होगा वो किस मंथ में होगा, अब देख सकते हैं। यानी कि ये तीन महीने डायरेक्ट बढ़ा दिए, तीन महीने सोचो अभी अभी से तीन महीने अभी नहीं किया है तो आगे भी शायद में भी हो सकता है, तो उसका कोई पॉसिबिलिटी भी नहीं है। और इसका डेट तो अभी फाइनली बताया नहीं है कि टू बी नोटिफाइड लेटर, यानी कि इसका लेटर अभी तो कि जो एग्ज़ाम होने वाला तो उसका अभी डेट फाइनली नहीं बताया, इसमें एनालाइज करके वो एग्ज़ाम बताएंगे। यानी कि कह सकते हैं कि एक महीने बाद या दो महीने बाद भी इनका जो इनका चेंज होता रहता है शेड्यूल, जो डेट है चेंज, तो उसमें अब जो भी आएगा तो उसमें फाइनली इसमें एक जो एग्ज़ाम होने वाले होंगे, यानी इसका एग्ज़ाम कब होगा तो वो उसमें पता चल जाएगा। अभी तो फ़िलहाल हमारा ये है कि S S C J E जो स्टार्ट है, जो फिल फॉर्म होगा वो पंद्रह दिसंबर से होगा और लास्ट डेट है वो सात जनवरी। ओके, सो ये इसकी अपना हमारा कह सकते हैं कि जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो स्टार्ट होगी, और जो डेट है तो वो उसका हमें पता नहीं है, उसमें अभी शेड्यूल में दिया नहीं है। सो अभी से ये हाल है, तो देख सकते हैं आगे भी क्या हो सकता है। तो एस एस सी जे ई का यही हाल है कि हमेशा इसका एग्ज़ाम postponed होना है। तो ठीक है, और ठीक है आपके लिए बेनिफिशियल है जो आप जो जिसको टाइम की ज़रूरत है कि हाँ यार मुझे और टाइम की मतलब छः या सात महीने और ज़रूरत है, मतलब जो फर्स्ट ईयर के हों, I think sorry fresher हों, क्वालिफाई जो इस ईयर किया हो, तो उनके लिए बेनिफिट है। कैसे कि यार टाइम मिल रहा है हमें तैयारी करने के लिए, तो इसलिए उनके लिए बेनिफिट है। बट जो ऑलरेडी प्रिपेयर्ड है इसके लिए, तैयार हैं उसके लिए, तो उनके लिए थोड़ा सा टेंशन होगा यार इतना टाइम अभी खींचा है, फिर मेंस का भी होगा, फिर कब इसका रिजल्ट आएगा, कब क्या होगा, तो उसमें भी थोड़ा सा टेंशन होता है। इसलिए कोई बात नहीं, बस ये देख देख लीजिए कि इसका एग्ज़ाम, इसका फॉर्म फिल कब होगा और लास्ट डेट कब होगी और एग्ज़ाम फाइनल पता चल जाएगा कुछ दिनों बाद, ठीक है। Okay, so thank you so much for watching video. ये मैंने आपको थोड़ा अपडेट हुआ था इसलिए मैंने न्यूज़ बताई थी आपको, तो ठीक है।